नमस्कार दोस्तों स्वागर आप सभी का तिकराच यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि आप जो है सैमसिंग के डिवाइस में इस प्रॉब्लिम को यहाँ पर सॉल्फ केसे कर सकते हैं तो दोस्तों अगर आपके जो तक देखेगा ठीक है जो भी सॉलुशन बताऊंगा उसको फोलो करना है एंड आपका जो यहाँ पर प्रॉब्लम है जो बार-बार स्वीच ओफ हो रहा है जो यह बार-बार यहाँ पर ओफ हो रहा है उसको आप फिक्स कर पाऊगे वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों अगर अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकोन को क्लिक करें और अगर आप ऑनलाइन पैसा कामाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शिन पर आपको लिंक मिल जाएगा चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर जो आपके मुबाइल बार बार स्विच ओफ होते हैं हो सकते दोस्तों किसी सेटिंग के वज़ए से या फिर कोई एप्स के वज़ए से या फिर डिवाइस में प्रॉब्लम हो गया होगा ठीक है तो सबसे पहले आप अपने मुबाइल पर शेडूल और एडेप्टिफ पावर सेविंग को भी आप बंद कर दे यानि कि पावर सेवर आपको दोनों ही बंद कर देना है ठीक है तो इससे दोस्तों आपको स्विच ओफ या फिर टर्निंग ओफ का प्रॉब्लम नहीं होगा दोस्तों यहाँ पर मान लिजिए आपने कोई अप्ल मोबाइल है वह बार-बार स्विच ओफ हो रहें तो उस एप्लिकेशन को डिलेट करें या फिर आपकी मोबाइल पर कोई ठट पटे अप्लिकेशन जो की कोई बैट एप्लिकेशन हो सकते ठीक है अगर आपने कोई भी आन्नोन वेबसाइट से इंस्टोल किया हुआ है तो उ यूजस कम होगा अपने मोबाइल पर और प्रॉब्लेम भी सॉल्फ होगा ठीक है अगर दोस्तों आपको जो है बेग्राउंड एप्स को बन करना है तो बेटरी और डिवाइस केर में जाए बेटरी पर क्लिक करें और या पी मिलेगा बेग्राउंड यूजस लिमिट और उ अपका डिवाइस अपडेट होना चाहिए डिवाइस अपडेट रहेगा तो इस तरीके का प्रॉब्लेम सॉल्फ हो जाएगा इस तरीके का प्रॉब्लेम अपकी डिवाइस में नहीं होगा दुबारा से तो यह सारे सॉलूशन दोस्तों आप यहां पर फोलो आप कर सकते है बाई एनी चांस उसो मान लेज़े आपने सारे सॉलूशन की आप फिर भी प्रॉब्लम हो रहा है तो जेनरल मेनेचमेंट सेलेक कीजिए स्क्रॉल डाउन करके रिसेट पर जाएए फेक्टॉरी डेटा रिसेट पर क्लिक करके आप यहाँ पर रिसेट ऑप्शन सेलेक कीजिए और अपने मुबाईल को फेक्टॉरी डिसेट कर दीजिए जैसे ही फेक्टॉरी डिसेट होगा आपका प्रॉब्लम भी सॉल्फ हो जाएगा ठीक है अगर मुबाईल बार बार स्विच ओफ होते हैं यही सारे रिजन से और यही सॉलीशन आप फोलो भी कर सकते हैं ठीक है और दोस्तों कई बार क्या होते हैं बेटरी कनेक्शन लूस होने के वज़़ा से भी यह प्रॉब्लम आते हैं डिवाइस में तो अगर बेटरी कनेक्शन वगरा लूस है तो आपको किसी टेक्निशन के मदद ही लेना होगा या फिर कुई सेर्वेस ने दर पर जाके आप फिक्स कर सकते हैं आज के लिए बस इतना ही दोस्तों उमीद करते हैं आपको वीडियो पस्तर नहीं होगा टेंक्स वर आचिंग अधि